गूगल ने हेल्थ केर सेक्टर में जेनरिक AI के इस्तिमाल के लिए MED LM लाँच करने की घोशना की है। आईए जानते हैं कि गूगल का ये नया टूल क्या है और ये किस तरह काम करता है। AI के जरिए गूगल हेल्थ केर सेक्टर में कुछ बड़े बदलाव लाने की कोशिश कर रहा है। गूगल ने MED LM लाँच करने की घोशना की है। MED LM हेल्थ केर AI मॉडल का एक स्वीट है जो फिजिशियन्स और रिसेर्चर्स को अध्यान करने में मदद करेगा। MED LM को गूगल ने अपने लार्ज लैंग्वेज मॉडल MED PALM 2 पर बनाया है। MED LM फिलहाल वर्टेक्स AI प्लाटफॉर्म के जरिए गूगल के क्लाउड ग्राहकों के लिए ही उपलब्ध है। MED LM के तहट दो मॉडल हैं, ये दवाओं की स्टडी और रिसेर्च करने में मदद करेगा, साथ ही साथ ये डॉक्टर और पेशेंट की बातचीत का एक रिकॉर्ड भी तयार करने में सक्षम होगा। Google का कहना है कि वो MED LM में अपने सबसे ताकतवर AI मॉडल, Gemini के Healthcare Specific Versions को भी इंट्रोड्यूस करने की तयारी कर रहा है। Google ने कहा कि उसका Large MED LM मॉडल उन सारे कामों को आसानी से कर सकता है, जिसके लिए धेर सारे कंप्यूटर और प्रशिक्षन की जरूरत पड़ती है, जैसे कि कि किसी Healthcare Organization के Patients का डाटा निकालना और उसकी Study करना है। Google का कहना है कि वो अपने इस AI मॉडल को और भी बहतर बनाने के लिए Physicians, Researchers और Life Science Organizations के साथ मिलकर काम कर रहा है। कुल मिलाकर, Google का ये नया AI टूल, मेडिकल जगत में कुछ बड़े बदलाव ला सकता है।